कितनी आसाइशें हस्ती रही एवानों में, कितने दर मेरी कहानी पे सदा बंद रहे। इसे बुनकर समाज कहा जाता है, जो अपने हाथों के उंगलियों के हुनर से धागे से धागा जोड़ता है और हमारे आपके जिस्मों के लिए लिबास बनाता है। आपके लिबानपुर हो, बिहार का भागलपुर हो, तमिल लाडू का सेलम हो, त्रिची हो या फिर आंदुर प्रदेश का गुंटूर हो, इन तमाम शहरों में लाखों परिवारों के घर का चूला जिस उद्योग की बदौलत जलता है, वो उद्योग आज बदहाली का शिकार है, सभापती महोदे, पूरी टेक्स्टाइल इंडस्टी में 60% लगभग कंट्रिबूशन पावर लूम इंडस्टी का है, लेकिन सरकार ने इस इंडस्टी को यतीम छोड़ दिया है, बेसहारा छोड़ दिया है, कॉंग्रेस की सरकार ने इसके सपोर्ट के लिए 30% कैपिट सबसीडी दी थी, लेकिन 2014 में जब भाजपा की सरकार आई, तो उसे घटा कर 10% कर दिया, और इन दिनों पिछले 6 महीने से उसे भी बंद कर रखा है, सभापती महोदे, गबबर सिंग टैक्स, यानि सरकारी भाशा में GST, धागों पर लगाई गई GST ने पूरी यार्न मार् के fluctuation ने ये दिखा दिया है कि उस पर सरकार का कोई control नहीं है, और ये उद्दोग उसकी वज़ा से ज्यादा तबाह हो रहा है, चाइना से नेपाल और बंगलादेश के रास्ते होने वाली dumping ने इस उद्द्योग की बरबादी में और सहायता जताई है, पूरे एशिया में स सबसे ज्यादा पावर लूम भीवंडी में हुआ करता है, लेकिन सरकारी उदासींता के बाद पिछले दिनों दो लाग से ज्यादा पावर लूम मशीने कबार में बिग गई, सभापती महोदे जिस बनारस में कभी करगे पर बैठ करके कबीर दास जी जीनी बीनी चदरिया बुना करते थे, उसी बनारस में आज बुनकर भाई इंट भटो पर काम करने के लिए मजबूर हो गए हैं, अंत में सभापती महोदे मैं आप से कहना चाहता हूं कि करगों के धागे तूट रहे हैं, मशीने कबार में बिक रही हैं, पावर लूम को सप्लाई होने वाली बि GST की लिमिट 20 लाग रखी है, मैं अनुरोद कर रहा हूं, मांग कर रहा हूं कि GST की लिमिट कम से कम 50 लाग की जाए, इस उद्योग पर मरहम लगाया जाए, सस्पिक इज़ी दी जाए, अब्दुला, अंति मंति मा, सबापती महोद है, टाइम ओवर, हंगामा टाइम्स की तमाम खबरों को देखने के लिए, हंगामा टाइम्स को सब्सक्राइब कर लिजिए, और बेल आइकन दबा लिजिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ, तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिकरिया हमारे कमेंट बॉक्स में देना मुद्धिए, अगर आप